नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, सभी का बहुत बहुत स्वागत है Drona Batch के अंदर। मेरा नाम है तनुज बंसल और आप देख रहे हैं चैप्टर current electricity और आज उसका लेक्चर नंबर एट हम डिस्कस करने वाले हैं। लेक्चर नंबर एट, सात लेक्चर से आप हमारे साथ बने हुए हैं। लेक्चर एट में कुछ लोगों के लिए एक शायरी है, शायरी, छोटी सी शायरी है। बादलों से करता हूं जब भी मैं तेरी बात, बादलों से करता हूं जब भी मैं तेरी बात, मतलब ये कुछ लोगों के लिए है जिनके लिए रेलिवेंट हो सकती है। चमकती है बिजली और होती है बरसात, चमकती है बिजली और होती है बरसात। मतलब जब भी मैं बादलों से तेरी बात करता हूं, खुले आसमान में जाके देखता हूं तो बिजली चमकती है और बरसात होती है। ऐसा तुम्हारा ऑरा है, ऐसी तुम्हारी यादें हैं। तो क्योंकि पिछले लेक्चर्स में हमने थोड़ी सी बातें जो हैं वो पढ़ाई से रिलेटेड करी थी, <laughs> तो इसलिए फॉर अ चेंज बिजली से रिलेटेड मुझे और शायरी मिली नहीं, तो ये हमने यहाँ पे चिपका दी है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आई होगी। और लेक्चर की करते हैं शुरुआत। आज पढ़ना क्या है उसको देख लेते हैं। Combination of cells, cells के कॉम्बिनेशन के बारे में डिस्कस करेंगे और इलेक्ट्रिकल पावर के बारे में डिस्कस करेंगे। सेल्स का कॉम्बिनेशन देखेंगे कि कॉम्बिनेशन में सेल्स को लगाएंगे तो क्या बनेगा, और फिर इलेक्ट्रिकल पावर को भी डिस्कशन करेंगे। तो चलिए भैया अब बढ़ते हैं आगे। आगे क्या शुरू करते हैं, combination of cells. सेल्स को कॉम्बिनेशन में लगाना है, सेल्स को कॉम्बिनेशन में लगाना है। पहला कॉम्बिनेशन है सीरीज कॉम्बिनेशन। भाई कुछ नहीं करना, सेल्स को कॉम्बिनेशन में लगाया। मान लो कि बहुत सारे सेल्स हैं, ठीक है ना, बहुत सारे सेल्स हैं और ये एक्सटर्नल रेजिस्टर है। बहुत सारे सेल्स हैं, E one resistance R one, E two resistance R two, E three resistance R three. तो E one, E two, E three सारे सीरीज में है। सीरीज में ईएमएफ भी ऐड हो जाएगा। इक्विवेलेंट ईएमएफ अगर मैं लिखूंगा तो वो होगा E one plus E two plus E three up to so on, जितने भी होंगे। और अगर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की बात करूं, R equivalent, small R equivalent, इसका मतलब होता है equivalent internal resistance, equivalent internal resistance, equivalent internal resistance, है ना। तो ये कितना हो गया भाई मेरे, R one plus R two up to so on, ठीक है ना, अप टू सो ऑन, जितने भी होंगे, जितने भी होंगे सारे ऐड हो जाएंगे। तो सीरीज के अंदर हमारा ईएमएफ भी ऐड हो गया और आर इक्विवेलेंट भी ऐड हो गया, ठीक है जी। उसके बाद, उसके बाद क्या है सर, उसके बाद सुनो, ये ऐड हो गया, ये ऐड हो गया। कैपिटल आर, कैपिटल आर को क्या बोलेंगे, लोड रेजिस्टेंस, लोड या एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जो हमने अलग से इस सर्किट में लगाया है, लोड जिसके ऊपर लोड पड़ेगा, देखो ये सेल्स का कॉम्बिनेशन है, इन सेल्स के कॉम्बिनेशन की मदद से हमें इसे चलाना है, हमें इसे चलाना है। ये उस चीज का रेजिस्टेंस होता है जो हमें चलानी होती है। जैसे मान लो कि आपको इससे एक फैन चलाना है, तो ये आर उस फैन का रेजिस्टेंस होगा। इन सारे सेल से मिलके आपको एक फैन चलाना है। या मान लो आपको एक बल्ब चलाना है, तो ये उस बल्ब का रेजिस्टेंस होगा। या जो भी चीज चलानी है जिसके ऊपर लोड पड़ेगा, है ना, आम भाषा में कहते हैं ना कि इस पे लोड ज्यादा पड़ गया, लोड कम पड़ रहा है, तो वो जिस पे लोड पड़ेगा, या फिर उसे बोलेंगे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, तो लोड और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस वो हमारे पास क्या होगा, कैपिटल आर। तो अब इसकी वजह से पूरे सर्किट में क्या फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा भाई। इसकी वजह से पूरे सर्किट में क्या फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा। पूरे सर्किट में करंट फ्लो होगा भाई। तो वो करंट कितना होगा, वो करंट कितना होगा, I is equals to, I is equals to E equivalent, E equivalent upon small r equivalent plus capital R। इसमें कैपिटल आर भी ऐड हो जाएगा। एक तो ईएमएफ ऊपर तो ठीक है ना, ऊपर तो क्या लिख दिया, ईएमएफ लिख दिया, नीचे लिख दिया स्मॉल are का इक्विवेलेंट, नीचे लिख दिया स्मॉल are का equivalent plus capital R, plus क्या होगा, कैपिटल आर होगा, ठीक है जी। E equivalent by small r equivalent plus capital R, plus capital R, क्योंकि कैपिटल आर सब में सेम करंट जा रहा है भाई, सब में सेम करंट जा रहा है, तो E equivalent by R equivalent plus capital R, E equivalent ये रहा और आर इक्विवेलेंट ये रहा, ठीक है जी। नीचे टोटल रेजिस्टेंस, ठीक है ना, नीचे टोटल रेजिस्टेंस, ये नेट ईएमएफ हो गया ऊपर, और नीचे क्या होगा, नेट रेजिस्टेंस हो गया, नीचे क्या हो गया, नेट रेजिस्टेंस हो गया, जिसमें कैपिटल आर भी ऐड हो गया। ये क्या है, इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस, ये क्या है, नेट रेजिस्टेंस या फिर total resistance, R equivalent plus capital R. तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन का रिजल्ट सीधा सीधा हमें देखने को मिल गया, सीधा सीधा। अच्छा, इसी में अगर मान लो सारे सेल्स आइडेंटिकल हैं, if all cells are identical, identical cells होने का मतलब यह है कि जिनका ई और आर सेम होता है, जिनका ई और आर सेम होता है भाई, ठीक है ना, जिनका ई और आर सेम होता है, ठीक है ना, ई और आर जिनका क्या होता है, सेम होता है, ईएमएफ और इंटरनल रेजिस्टेंस जिनका सेम है, ठीक है ना। तो ये external resistor E R E R E R ऐसे चलता चला जाएगा, ठीक है ना, चलता चला जाएगा, E R E R E R चलता चला जाएगा, ठीक है ना। तो अगर मान लो सारे Cells आइडेंटिकल हैं, टोटल एन है, टोटल कितने हैं एन, तो ई इक्विवेलेंट क्या बनेगा, एन ई, सारे ऐड हो जाएँगे, E one E two E three up to so on, सारे ऐड हो जाएँगे, एन ई बन जाएगा। स्मॉल आर इक्विवेलेंट क्या बनेगा, एन इंटू आर, सारे रेजिस्टेंसेस भी ऐड हो जाएँगे, प्लस कैपिटल आर तो है ही, प्लस कैपिटल आर तो है ही, तो करंट कितना होगा, करंट होता है E equivalent by small R equivalent plus capital R, यानी कि N E by N small R plus capital R. ये तब आएगा जब सारे Cells आइडेंटिकल होंगे, जब सारे Cells आइडेंटिकल होंगे तो उस केस में N E upon N small R plus capital R, ये हमारे पास करंट का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। ये तब है जब सारे सेल आइडेंटिकल हैं, जब सारे सेल क्या हैं, आइडेंटिकल हैं, ये तब का रिजल्ट है भैया, ये तब का रिजल्ट है जो आपको समझ में आना चाहिए। चलो बहुत अच्छी बात है कि आपको ये चीज समझ में आ चुकी है और आप इसको देख पा रहे हो। ये नॉर्मल रिजल्ट हो गया, ये आइडेंटिकल के लिए होगा, ठीक जी, एक नॉर्मल एक आइडेंटिकल। हाँ जी, आओ कुछ सवालों पे बढ़ते हैं। N identical cells each of EMF E and internal resistance R are connected in series. An external resistor R is connected in series to this combination. The current through capital R is, बहुत आसान, यही चीज जो हमने बोली थी वही चीज पूछी हुई है। कह रहे हैं एन आइडेंटिकल Cells, हर एक का EMF E है, इंटरनल रेजिस्टेंस R है, इसके साथ में कैपिटल आर सीरीज में कनेक्ट कर दिया गया है। यही रिजल्ट है भाई। कहां गया हम्म, ये E equivalent plus R by small R equivalent, ठीक है ना, plus R divided by R plus small R equivalent, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम इसको देख सकते हैं, ठीक है ना, इस तरीके से हमको देख सकते हैं कि भाई E equivalent by capital R plus small R equivalent. तो ये हमारे पास रिजल्ट आ गया किसका, करंट का, ठीक है ना, ये हमारे पास रिजल्ट आ गया किसका, करंट का। I hope that is very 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 clear to you, ठीक है ना। हम्म।
Two cells having the same EMF are connected in series through an external resistance R. ठीक है ना, दो सेल्स हैं जिनका ईएमएफ सेम है और इनको सीरीज में कनेक्ट किया है through an external resistance R. Cells have internal resistances R1 and R2 respectively. When the circuit is closed, the potential difference across the first cell is zero. The value of capital R is, बहुत ध्यान से समझो इस सवाल को। कह रहे हैं कि दो सेल्स दिए हुए हैं, दोनों सीरीज में है, दोनों का ईएमएफ सेम है, दोनों का ईएमएफ सेम है, ये लो दोनों का सेम मान लेते हैं। इंटरनल रेजिस्टेंस अलग-अलग है, आर वन आर टू और आर वन आर टू से ज्यादा है, ठीक है ना, ये भी गिवन है। इसको सीरीज में कनेक्ट किया है एक्सटर्नल रेजिस्टर आर के साथ, इसको सीरीज में कनेक्ट किया है एक्सटर्नल रेजिस्टर आर के साथ। Cells have internal resistance R1 and R2 respectively, R1 greater than R2. When the circuit is closed, जब इस सर्किट को क्लोज कर दिया गया तो पोटेंशियल डिफरेंस पहले सेल के अक्रॉस, पहले सेल के जो टर्मिनल्स हैं, ये पहले सेल के जो टर्मिनल्स हैं उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस देखने को मिल रहा है वो जीरो देखने को मिल रहा है। फर्स्ट सेल के जो टर्मिनल्स हैं उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस देखने को मिल रहा है वो कितना देखने को मिल रहा है, जीरो देखने को मिल रहा है, जीरो। ठीक है जी। तो value of capital R is, क्या ना, कैपिटल आर की वैल्यू क्या है वो हमें यहां पे देखनी है। अब देखो यहां पे करंट आया सर्किट में, सर्किट में करंट आया, पहले तो करंट लिखो, I is equals to क्या लिखोगे सर, ईएमएफ कितना हो गया बेटा, two E divided by total resistance R one plus R two plus capital R. ये पहली इक्वेशन हो गई, ये पहली इक्वेशन हो गई। कैपिटल आर की वैल्यू स्मॉल आर की फॉर्म में निकालनी है हमें। एक और इंफॉर्मेशन हमें क्वेश्चन में दी हुई है कि इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। किसी भी सेल के अक्रॉस, मान लो कि उसकी ये जो है बैटरी ई है ना, और इंटरनल रेजिस्टेंस आर है, तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो क्या होता है? पोटेंशियल डिफरेंस आपको याद होगा ई माइनस आई आर लिखते हैं, ई माइनस आई आर लिखते हैं भाई। पोटेंशियल डिफरेंस कह रहे हैं जीरो है, ठीक है ना। तो आपको ये कहा गया है कि भैया जो फर्स्ट इसके अक्रॉस होगा E minus I R one है ना, आर वन लिख देते हैं, तो आर वन ये कितना दिया हुआ है, जीरो, ये कितना दिया हुआ है, जीरो दिया हुआ है। तो इससे हमारे पास आई की वैल्यू आ जाएगी ई बाय आर वन, आई की वैल्यू आ जाएगी ई बाई आर वन। एक आई की वैल्यू ऐसे निकाली, एक आई की वैल्यू ऐसे निकाली। आई तो वही है ना भाई, सर्किट में आई तो एक ही है, दो आई थोड़ी है, दो आई थोड़ी है, करंट दो थोड़ी है। एक हमने नॉर्मल फॉर्मूले से निकाला, equivalent EMF by internal resistance plus external resistance. दूसरा हमने एक और इंफॉर्मेशन जो दी हुई थी उससे निकाला कि भाई पहले सेल के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, जीरो, ठीक है ना। उससे आगे हमारे पास ई बाय आर वन। तो दोनों को कर दिया इक्वेट, दोनों को कर दिया क्या, इक्वेट। तो दोनों को जब हमने यहां पे इक्वेट किया तो देखो क्या बना, two E by R one plus R two plus capital R is equals to E by R one. जो कट रहा है वो काट दो, ई से ई कट गया, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, two R one, two R one is equals to R one plus R two plus capital R, ठीक है जी। Two R one is equals to R one plus R two plus capital R. तो यहां पे बनेगा हमारे पास two R one minus R one minus R two, तो कैपिटल आर बनेगा R one minus R two, capital R बनेगा R one minus R two. सीधा सीधा आंसर हमारे पास देखने को मिल गया, कैपिटल आर हमारे पास है R one minus R two, ये आंसर है भाई, ठीक है ना। ये चीज यहां पे आपके पास क्लियर होनी चाहिए कि कैपिटल आर जो है वो R one minus R two आ गया, खत्म। कुछ नहीं किया, एक नॉर्मल करंट का फॉर्मूला, एक जो हमें इंफॉर्मेशन गिवन थी उसका फॉर्मूला, खत्म हो गई बात, क्रिस्टल क्लियर। 2006 का सवाल है, अच्छा सवाल है, good question, you are a very good question, but your question hurts me, बहुत दुख देता है तुम्हारा सवाल, बहुत दुख देता है। चलो अब हम बढ़ते हैं आगे, पैरेलल कॉम्बिनेशन। अब सेल्स का सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया, अब सेल्स के पैरेलल कॉम्बिनेशन की तरफ बढ़ने का वक्त आ गया है। आइए अब हम सेल्स को लगाना सीखेंगे पैरेलल कॉम्बिनेशन में। ये लगाया, ये लगाया, दो सेल्स मान लो लगाए हैं, और एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। देखो दोनों किसमें लगाए हैं, पैरेलल में, ठीक है ना, और external internal resistance R one R two लगाए हैं और एक कैपिटल आर रेजिस्टेंस है जो हमने यहाँ पे साथ में लगा दिया है, ठीक है ना, वो साथ में यहाँ पे चिपका दिया है या लगा दिया है, जो कि आप देख पा रहे हो। क्लियर? ओके। अब इसका हमें इक्विवेलेंट निकालना है। कुछ करंट इसमें से आएगा, कुछ करंट ये देगा। मान लो ये करंट I one दे रहा है, मान लो ये करंट आई टू दे रहा है, दोनों मिलके इसको करंट दे रहे हैं, दोनों मिलके इसको करंट दे रहे हैं। उस करंट को मान लेता हूँ मैं आई, उस करंट को क्या मान लेता हूँ आई। दोनों मिलके इसको करंट दे रहे हैं। जो भी करंट आएगा उसको लिखना इसी फॉर्म में है, जो भी करंट आएगा उसको लिखना इसी फॉर्म में है, जो भी करंट आएगा उसको लिखना इसी फॉर्म में है भैया। E equivalent by small r equivalent plus capital R, E equivalent by small r equivalent plus capital R. लेकिन अब ये ई इक्विवेलेंट और स्मॉल आर इक्विवेलेंट लिखे क्या जाएँ, क्या लिखे जाएँ, ये सवाल है कि इनकी वैल्यू क्या होगी। सीरीज में तो ई इक्विवेलेंट सीधा ऐड कर दो, स्मॉल आर इक्विवेलेंट सीधा ऐड कर दो, काम बन जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा जाए, ये मेन सवाल है। तो आओ फिर यहाँ पे लिखना सीखते हैं इसको कि क्या बनेगा। सुनो भैया, सुनो सुनाओ, लाइफ बनाओ, सुनो सुनाओ। किरचॉफ अंकल का लॉ लगाएँगे। सबसे पहले बैटरीज का साइन बनाओ, प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है जी, बैटरी के साइन बना दिए। उसके बाद करंट की डायरेक्शन के हिसाब से, करंट की डायरेक्शन के हिसाब से रेजिस्टर के साइन बनाओ। ये करंट ऐसे आ रहा है तो ये प्लस माइनस, कितना करंट है I one, ये करंट आई टू है तो ऐसे आ रहा है, इधर प्लस इधर माइनस, ठीक है ना। ये करंट ऐसे जा रहा है, ये प्लस ये माइनस, ठीक है जी। ये करंट I one इधर प्लस इधर माइनस, ये करंट आई टू इधर प्लस इधर माइनस, और ये करंट I इधर प्लस इधर माइनस, ठीक है जी। तो इस तरीके से ही हमें करंट देखने को मिल रहा है। अब सुनो ध्यान से जो आप करना चाहते हो, किरचॉफ अंकल का लॉ लगाएँगे ऐसे। मैं आपको नाम लिख देता हूँ, A B C D E F. तो मैं जाऊँगा In loop A B C E F D A, बाहर वाली लूप में जा रहा हूं बेटा मैं, बाहर वाली लूप में A B C E F D A, A B C E F D A, बाहर वाली लूप में, ठीक है ना। पहले यहां पे प्लस है, प्लस की जगह क्या आएगा, माइनस आएगा, प्लस की जगह पे यहां पे क्या आएगा, माइनस आएगा, minus I one R one, minus I one R one, ठीक है ना। प्लस की जगह क्या बन जाएगा, minus I one R one. यहां पे माइनस है, यहां पे क्या होगा, प्लस, माइनस है, यहां पे क्या होगा, प्लस होगा, तो माइनस की जगह यहां पे हो जाएगा plus E one, plus E one. भाई माइनस पहले प्लस आया तो माइनस लिखेंगे, उल्टा लिखते हैं आपको भी पता है, ठीक है ना। फिर माइनस आया फिर प्लस लिखेंगे, उसके बाद बाहर जाओ, इधर आओ, प्लस आया है रास्ते में तो क्या लिखोगे, minus I R, minus I R is equal to, अब कुछ नहीं आया और ये आया रास्ते में, ये आया, फिर अब ये आया रास्ते में, बस खत्म, is equal to zero, is equals to zero. बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। Is equals to क्या बन गया, जीरो बन गया। तो इससे क्या मिलेगा हमें रिजल्ट, इसको इधर ले जाओ, I one are one को दूसरी साइड ले जाओ तो वो पॉजिटिव बन जाएगा, तो E one minus I into capital R, तो I one बन जाएगा E one by R one minus I R by capital R one, I R by capital R one, ठीक है ना। E one by R one minus I R by capital R one, ठीक है ना, ये हमारे पास यहां पे बन जाएगा। क्लियर है? That should be very very clear. इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दो, इक्वेशन नंबर वन बोल दो भाई। I one is equals to E one by small R one minus I R by capital R one, sorry I capital R by small R one. Clear? Similarly अब दूसरी इक्वेशन बनाने की जरूरत नहीं है, बस उसमें जहां पे वन लिखा है वहां वहां पे टू कर दो, जहां पे वन लिखा है वहां वहां पे टू कर दो, वहां वहां पे टू कर दो भाई, जहां पे वन लिखा है वहां वहां पे टू कर दो, जहां पे वन लिखा है वहां वहां पे टू कर दो, E two R two I R by small R two, ठीक है ना। जहां जहां पे वन लिखा है वहां वहां पे टू कर दो, खत्म बात। यस, तो दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, जरूरत नहीं है इसको दोबारा करने की। अब तीसरी इक्वेशन, ये 1 और 2 को ऐड करो, 1 और 2 को ऐड करो और 3 के बराबर कर दो। भाई 1 I one और आई टू दिख रहे हैं, I is equal to I one plus I two है, तो 1 में क्या लिखा I one, I one और आई टू को ऐड करो और आई के बराबर कर दो, I one और आई टू को ऐड करो और आई के बराबर कर दो, I one और आई टू को ऐड करो और आई के बराबर कर दो। ये डेरिवेशन सीबीएसई बोर्ड में, अ, मतलब नहीं है, ठीक है ना। सीबीएसई बोर्ड की अगर बात करें तो ये डेरिवेशन सीबीएसई बोर्ड में तो नहीं है, बाकी बोर्ड्स में, रिस्पेक्टिव बोर्ड्स में अगर है तो उसके लिए मैंने आपको हिंट दे दिया कि करना क्या है, ठीक है ना, हिंट दे दिया है करना क्या है। फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन, बस I one I to third में रखने हैं जाके, बस रखने हैं और कुछ नहीं करना, ठीक है ना। फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को थर्ड में रखना है, थोड़ा बहुत अरेंज करना है, थोड़ा बहुत अरेंज करना है, उससे रिजल्ट क्या आएगा वो एक बार देख लेते हैं हम, उससे हमारे पास रिजल्ट क्या बनेगा वो एक बार देख लेते हैं। पहले तो मैं डायग्राम दोबारा बना देता हूं, ठीक है ना। पहले तो डायग्राम मैंने दोबारा बना दी, अब वो प्लस माइनस के साइन फालतू में बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है भाई, क्या फालतू करें इसमें। अब देखो इधर कि क्या चीज यहां पे चलनी चाहिए, ठीक है ना, क्या चीज यहां पे चलनी चाहिए, तो उसको देखो। जो यहां पे आई बनेगा वो तो बनना तो यही है, E equivalent by small R equivalent plus capital R, ठीक है ना। तो इसमें हम कह सकते हैं कि सॉल्विंग 1 2 एंड 3, जब हम 1 2 और 3 को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या रिजल्ट बन के आएगा, ई इक्विवेलेंट हमारे पास बन के आएगा E one by R one plus E two by R two upon one by R one plus one by R two, that is equivalent to E equivalent, that equal to E equivalent E one by R one, E two by R two, one by R one, one by R two, E one by R one, E two by R two, one by R one, one by R two. ये ई इक्विवेलेंट का रिजल्ट है, ये ई इक्विवेलेंट का रिजल्ट है भाई। और आर इक्विवेलेंट तो आपको पता ही है, One by R equivalent parallel है, पैरेलल है तो पैरेलल में तो निकालना आता ही है, ठीक है ना, पैरेलल में तो आर इक्विवेलेंट आप निकाल ही सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ दोनों इक्वेशन से ई इक्विवेलेंट और आर इक्विवेलेंट की वैल्यू निकालिए और इसमें पुट कीजिए, आपका आंसर सीधा सीधा आ जाएगा, ठीक है ना, सीधा सीधा आ जाएगा और कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। सर अगर ये तो दो के लिए करवा दिया, ये याद रखना है, याद, ये तो याद है ही, ये तो पहले से याद है, इस पे स्टार रहने दो, ये याद रखना भाई, ये भूल जाते हैं अक्सर। ये ई इक्विवेलेंट का रिजल्ट है, ई इक्विवेलेंट का। सर इसमें तो रेजिस्टेंस भी आ रहे हैं, कोई बात नहीं, आने हैं तो आने दो, वो आएँगे ही यहाँ पे, वो यहाँ पे आएँगे ही, आके ही रहेंगे, आप उन्हें रोक नहीं सकते, ठीक है ना, रोकने की हमारी औकात तो नहीं है भाई। सर अगर ज्यादा हो जाए तो एन हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें क्या दिक्कत है, अगर एन सेल्स हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है भाई, बस ये ऊपर ई बाय आर ऐड होता जाएगा, E one by R one, E two by R two, E three by R three, E four by R four, E five by R five add होते चले जाएँगे, और नीचे one by R one, one by R two, one by R three, one by R four, तो इस तरीके से ऐड होते जाएँगे। यानी कि ये अगर ज्यादा भी हो गए तो भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ऊपर आएगा summation E by R upon summation one by R, ठीक है ना, summation E by R upon summation one by R, ठीक है ना, summation E by R upon summation one by R, ठीक है ना, समेशन ई बाय आर यानी कि ऊपर ई बाय आर का सम होगा, E one by R one, E two by R two, E three by R three, ये साइन समेशन का होता है। समेशन मतलब सम, जिसको नहीं पता इसको सिग्मा या समेशन बोलते हैं, सिग्मा या समेशन, ये साइन होता है, इसका मतलब होता है सम हो रहा है। E one by R one, E two by R two, तो ऊपर ई बाय आर का सम जितनी भी टर्म्स होंगी, और नीचे वन बाय आर का सम, ऐसे चलेगा, ठीक है जी। और ये तो रेजिस्टेंस के लिए तो आपको पता ही है, one by R equivalent, one by R one, one by R two, up to so on, जो भी चलता चला जाएगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये बात आपको ध्यान में रहनी चाहिए कि भाई अगर इससे ज्यादा सेल्स हो गए तो क्या करना है, बस इसमें बाद में पुट कर दो E equivalent R equivalent plus capital R, small R equivalent यहां से निकाल लोगे, ई इक्विवेलेंट वहां से निकाल लोगे और प्लस कैपिटल आर कर दोगे तो आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। खत्म, खत्म सर, ये बात खत्म हो जानी चाहिए यहीं पे। इसी खुशी में पानी पी लेते हैं। सवाल अभी हम सॉल्व करेंगे इसके, ठीक है ना, सवाल अभी सॉल्व करेंगे, लेकिन पानी तो पी लें। हाँ।
सारा मुंह पे पानी पानी हो गया रे, पानी पानी, मैं पानी पानी हो गया। टन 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 टन। सही निकाल रहा हूं ट्यून, गलत हो गई ना? हाँ। मैं पानी पानी हो गया। चलो इधर देखो, एन सेल्स और ये दो सेल्स के लिए, ये एन सेल्स के लिए। इसको थोड़ा सा और अरेंज करना चाहो तो कर सकते हो। For two cells equation of R equivalent, equation of E equivalent can be rearranged. दो सेल्स के लिए हम इसको थोड़ा सा रीअरेंज भी कर सकते हैं। कईयों को ऐसे लिखने में प्रॉब्लम आ रही होगी कि सर ये बड़ा लंबा पड़ रहा है, E one by R one, E two by R two, upon one by R one, one by R two. कईयों को ये लंबा लग रहा होगा लिखने में, तो मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूं। देखो वो कोई आसान नहीं है, लंबा वो भी पड़ेगा, बस ये है कि मन की शांति मिल जाएगी आपको, है ना, आपका मन थोड़ा सा तृप्त हो जाएगा बस, और कोई बात नहीं है, आसान नहीं पड़ने वाला वो। ऐसा करो बेटा, एलसीएम ले लो, एलसीएम ले लो आप, ठीक है ना, ऊपर एलसीएम ले लो, आर वन आर टू का एलसीएम ले लो, तो ई वन के साथ क्या जुड़ जाएगा, आर टू, और ई टू के साथ क्या जुड़ जाएगा, आर वन। सिमिलरली नीचे R one R two, R one R two, तो इधर are to और इधर R one, R one R two, तो ये are to और ये आर वन, समझ गए? तो that is equals to E equivalent. Sir ये तो और लंबा बन गया, अरे ये तो काटो पहले, ये काट दो, ये क्या बन गया आप, E one R two plus E two R one upon R one plus R two. ऐसे भी याद रख सकते हो, दो सेल्स के लिए ऐसे भी याद रख सकते हो, जल्दी थोड़ा सा जल्दी सॉल्व हो जाएगा। अगर E one E two R one R two की वैल्यू दी होगी, थोड़ा सा इससे जल्दी सॉल्व हो जाएगा और कोई खास फायदा नहीं होगा। ये स्पेशली दो सेल्स के लिए मैंने आपको बना के दिया है, तीन के लिए चार के लिए बनाने लगेंगे तो एलसीएम लेते लेते ही पागल हो जाएंगे, ठीक है ना, वो नहीं करना है। तो दो सेल्स के लिए स्पेशली है, इसीलिए मैंने स्पेशली दो सेल्स के लिए इसको रीअरेंज किया है, ठीक है ना। और दो सेल्स के लिए आपको आर इक्विवेलेंट भी पता है, R one R two upon R one plus R two. दो सेल्स के लिए पैरेलल में आर इक्विवेलेंट भी स्पेशल बनाया जाता है, है ना, स्पेशल बनाया जाता है ना दो सेल्स के लिए, R one R two upon R one plus R two. तो दो सेल्स के लिए हम थोड़ा सा अलग फॉर्मूला भी याद कर सकते हैं, ठीक है ना, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है जी। मेरे ख्याल से तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये दो सेल्स के लिए हमारे पास बात बन गई। ये हमने पहले डेरिवेशन शुरू करी किरचॉफ लॉ की मदद से, ठीक है ना, ई इक्विवेलेंट निकाला, आर इक्विवेलेंट निकाला, फिर अगर दो सेल्स के लिए अलग से फॉर्मूला बन गया। अब अब बात करते हैं कि अगर आइडेंटिकल सेल्स हों, आइडेंटिकल सेल्स हों जिनका ई और आर सेम हो, मान लो E R E R E R E R E R A R A R A R, Tushar Kapoor साहब थे, गोलमाल पिक्चर, एका एकता एकता को एका एका या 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 या, ऐसे चलता चला चला जाएगा तो कहां तक, एन सेल्स तक, कहां तक, एन सेल्स तक। तो ई इक्विवेलेंट क्या होगा, सुन लो भाई, ऊपर क्या होता है समेशन ई बाई आर, नीचे समेशन वन बाई आर। तो एन बार ऐड कर रहे हैं, कितनी बार, एन बाई आर. तो E by R, E by R, E by R, कितनी बार, एन बार, कितनी बार, एन बार। और नीचे one by R, one by R, one by R, कितनी बार, एन बार, ठीक है ना। तो ई इक्विवेलेंट क्या बनेगा, N E by R, N E by R, N bar add कर दिया, एन बार ऐड कर दिया, और नीचे एन बार रेजिस्टर ऐड कर दिया, तो ये एन बाई आर बन जाएगा, ठीक है ना, ये एन बाई आर बन जाएगा। थोड़ा सा इसको यहां पे लिख देते हैं, एन बार ऐड करेंगे तो एन ई बाई आर और नीचे एन बाई आर, एन से एन कट जाएगा, आर से आर भी कट जाएगा। देखो कुदरत का कमाल, कुदरत का कमाल ये हुआ कि पैरेलल में अगर आइडेंटिकल सेल्स हो गए तो इक्विवेलेंट ईएमएफ ई ही है। पैरेलल में अगर आइडेंटिकल सेल्स हो गए तो इक्विवेलेंट ईएमएफ ई ही आएगा। समझ पा रहे हो भाई? पैरेलल में क्यों आया है सर ये? सर पैरेलल में क्या वोल्टेज ऐड नहीं होती पैरेलल में? इसके क्रॉस ई है, इसके क्रॉस ई है, ये ई है, ये ई है, ये ई है, ये ई है, सारे ऐड होके भी ई ही बनेगा। ध्यान देना इस बात पे, सारे ऐड होके भी ई ही बनेगा और कुछ नहीं बनेगा यहां पे। E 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 ही, पैरेलल में वोल्टेज ऐड नहीं होती।
लिख लो इसका कारण, मतलब याद रह जाएगा। ये लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन मतलब कहीं किसी को बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन अपने मतलब के लिए ऐड कर लो। वोल्ट पैरेलल में वोल्टेज ऐड नहीं होती, ध्यान रहेगा, याद करने में आसानी रहेगी। अगर समझ के याद करते हैं तो उसमें आसानी रहती है। ये पैरेलल दो लाइंस लगाई है ना, पैरेलल, उसके बाद एल लगाया है। अरे याद नहीं रह रहा तुम्हें, है ना? पैरेलल में वोल्टेज ऐड नहीं होती है रे, नहीं होती। अच्छा आगे बढ़ जाओ सर, आगे बढ़ जाओ। तो one by R, one by R, one by R, अब आर इक्विवेलेंट निकालना है। वन बाई आर इक्विवेलेंट क्या होगा पैरेलल में? One by R, one by R, one by R up to so on N times. तो वन बाई आर इक्विवेलेंट क्या बनेगा जी? एन बाई आर। तो आर इक्विवेलेंट पैरेलल में सीधा सीधा आर बाई एन। भाई सीरीज में एन मल्टीप्लाई हो जाता है अगर आइडेंटिकल सेल्स हो, और पैरेलल में एन डिवाइड हो जाता है। पहले भी बता चुका हूं, ठीक है ना, जब हम कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंसेस देख रहे थे, यहां पे भी बता रहा हूं, ठीक है ना। पैरेलल में एन डिवाइड हो जाता है, सीरीज में एन मल्टीप्लाई हो जाता है। पैरेलल में एन डिवाइड हो जाता है, सीरीज में एन मल्टीप्लाई हो जाता है, डिवाइड हो जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है, डिवाइड हो जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है। डांस का स्टेप बन गया, टैं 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 टैं। ऐसा ही डांस आता है भाई मेरे को, हाँ ऐसा ही डांस आता है, थोड़ा सा बस ऐसे ऐसे करके हिलते रहते हैं, डांस हो जाता है, है ना, डांस हो जाता है, बस यही डांस आता है अपने को, और कोई डांस नहीं आता है। बस शादी ब्याह में थोड़ा जाते हैं तो कर लेते हैं, इसके अलावा कुछ ना कर पाते हैं। तो ई इक्विवेलेंट ई आएगा और R equivalent R by N आएगा भैया, आर बाय एन आएगा। समझ गए? समझ गए ना? बिल्कुल समझ गए हैं सर, बिल्कुल समझ गए हैं। Clear? Yes yes yes, clear हो जाना चाहिए भैया, क्लियर हो जाना चाहिए। यस, तो ये याद रहे कि पैरेलल में वोल्टेज ऐड नहीं होती है, पैरेलल में वोल्टेज ऐड नहीं होती है। अच्छा, कुछ सवालों की प्रैक्टिस मैं करवाता हूं, कुछ सवालों की प्रैक्टिस हम कर लेते हैं, ठीक है ना। जैसे मान लो ये क्वेश्चन आ गया, तीन आइडेंटिकल Cells हैं, तीन है, तीन आइडेंटिकल Cells हैं, और आपसे आई की वैल्यू पूछिए। I through the external resistor R, external resistor R के थ्रू आई की वैल्यू बताइए। तो आपको कुछ नहीं करना, पहले ई इक्विवेलेंट, अगर आइडेंटिकल Cells हैं, आइडेंटिकल Cells हैं तो ई लिख लो, small r equivalent R by N यानी कि आर बाई थ्री, तो आई क्या होता है, E equivalent by small r equivalent plus capital R, E by small r by three plus capital R. थोड़ा अरेंज करना है कर लो, एलसीएम वेलसीएम लेकर के, वो आपकी मर्जी है, या फिर जैसे ऑप्शंस हो, एलसीएम ले लो, थ्री एलसीएम ले लिया और ये थ्री अब ऊपर चला जाएगा, three E by small r plus three capital R, ठीक है ना। ऐसे लिखना चाहो ऐसे लिख लो, ये भी सही है, ये भी सही है, दोनों ही चीजें सही हैं, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। ये तीन आइडेंटिकल Cells के लिए हो गया, याद कोई रखने की जरूरत नहीं है, बस याद आपको ये चीज रखनी है कि भाई ई रह जाता है पैरेलल में और आर बाय एन हो जाता है, जितने भी रेजिस्टर्स हो, जितने भी रेजिस्टर्स हो, और फिर ये फॉर्मूला लगा देना है, फिर ये फॉर्मूला लगा देना, बिंदास लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। Very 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 clear. अच्छा, अब मान लो ऐसा क्वेश्चन आ गया ये, ठीक है, ये दिया हुआ है, कोई एक्सटर्नल रेजिस्टर कोई कुछ नहीं लगा हुआ। पहला part, find E equivalent and small r equivalent, find E equivalent, दूसरा part find small r equivalent, ठीक है ना। ये ऐसे कनेक्टेड है, ए पॉइंट बी पॉइंट, ठीक है जी। इस सर्किट का ई इक्विवेलेंट और आर इक्विवेलेंट बताना है, बहुत आसान है जी, बहुत आसान है। क्या लिखोगे, E one by R one, याद मेरे को कौन सा है, या तो ये लगा लो दो के लिए ये भी लगा सकते हो, दो के लिए ये भी लगा सकते हो, E one R two E two R one upon R one plus R two. लो ई वन आर टू अब plus E two R one upon R one plus R two, upon R one plus R two, ठीक है। तो ई वन कितना है बारह, ई वन कितना है बारह, ई टू कितना है दो, और आर वन कितना है आठ, और are to कितना है दो, ठीक है ना। ई वन बारह, ई टू दो, आर वन कितना आठ और are to दो है। तो चलो पुट करो भैया, E one R two E two R one upon R one plus R two, आठ प्लस दो, आठ प्लस दो, E one R two E two R one, E one R two E two R one upon R one plus R two, चौबीस प्लस सोलह बाय दस, ठीक है ना। तो ये बन गया चालीस बाय दस, यानी कि फोर वोल्ट। ये कितना आ गया भैया, फोर वोल्ट आ गया भाई हमारे पास, ठीक है ना, फोर वोल्ट आ गया। ये ई इक्विवेलेंट आ गया चार वोल्ट, चार वोल्ट आ गया। इन दोनों का पैरेलल किया, आर वन आर टू की वैल्यू दी हुई है, चार वोल्ट बन गया भाई, ठीक है ना, चार वोल्ट बन गया। और R equivalent second part parallel में है तो सीधा सीधा ये लगा दूं, one by R one one by R two करने की जरूरत ही नहीं है, सीधा ये लगाओ। आर वन आर टू आठ और दो है, तो आठ इंटू दो अपॉन आठ प्लस दो, ठीक है ना, सोलह बाय दस यानी कि one point six ohm, one point six ohm, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये बना हमारे पास कि ये चार वोल्ट है और ये वन पॉइंट सिक्स ओम है। तो इन दोनों बैटरीज की जगह आप ये लगा सकते हो, इन दोनों बैटरीज की जगह ए और बी के बीच में आप ये लगा सकते हो, चार वोल्ट और वन पॉइंट सिक्स ओम, एक ही बात है, एक ही बात है और कोई बात ही नहीं है, समझ गए। इन दोनों बैटरीज की जगह आप ये लगा सकते हो। खत्म, खत्म हो गया, बिल्कुल खत्म हो गया, ठीक है ना, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, वेरी वेरी क्लियर होना चाहिए। एक और तरीका, ये कोई ट्रिक नहीं है, लेकिन मैं आपको इसको रिलेट करके दिखा रहा हूं किरचॉफ से।
इसी चीज को मैं किरचॉफ से निकाल के दिखा रहा हूं आपको, इसी चीज को मैं किरचॉफ से निकाल के दिखा रहा हूं, क्योंकि पूरा चैप्टर किरचॉफ ने ही, मतलब आगे से जो कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स हैं, पहले ओम चले, अब उसके बाद किरचॉफ ही किरचॉफ चल रहे हैं भाई, ठीक है ना। ये चीज भी हमने किरचॉफ से ही निकाली है। तो ये थी कहानी। 12 वोल्ट, 2 वोल्ट, 8 2, 8 और 2, ठीक है, ए और बी। तो ये ए है तो ये भी ए होगा, ये बी है तो ये भी बी होगा, दिस इज बी, ये ए, ये ए, ये बी, ये बी, ठीक है जी। That should be really really clear. भाई इसको ए बोलते हैं, इसको भी ए बोल सकते हैं, क्या ही फर्क है, कोई फर्क नहीं है, बीच में कुछ लगा तो हुआ नहीं, वायर है, यहाँ पे बी है, ये भी बी है, तो इसको भी बी बोल सकते हैं, बीच में कुछ लगा तो हुआ नहीं, ठीक है जी, क्लियर, ओके। अब सुनो, अब सुनो मैं क्या कहना चाहता हूं। बारह दो आठ दो, बारह दो आठ दो, अब मैं किरचॉफ अंकल का लॉ लगाऊंगा। इसमें करंट मान लो, बड़ी बैटरी कौन सी है, 12 वोल्ट, तो इसकी वजह से करंट ज्यादा आएगा, इसकी वजह से कम आएगा। ये देखो, इसकी वजह से करंट इधर जाएगा ऐसे, ये चाहेगी कि करंट ऐसे जाए, चाहेगी ना, ये चाहेगी कि करंट ऐसे जाए एंड क्लॉकवाइज, ये चाहेगी कि एंटी क्लॉकवाइज जाए। बड़े वाली बैटरी चलेगी किसकी, चलेगी किसकी, सोचो, बड़ी वाली बैटरी की चलेगी, बड़ी वाली बैटरी की चलेगी भैया। तो इसीलिए करंट ऐसे जाएगा, मानते हो इस बात को, करंट ऐसे चला जाएगा भैया, ये देखो करंट ऐसे चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है सर, ओके जी। तो अब इसमें plus minus plus minus, current के हिसाब से पहले बैटरी के प्लस माइनस बना दिए, पहले बैटरी के प्लस माइनस बना दिए, अब करंट के हिसाब से रेजिस्टर के प्लस माइनस बना दो, अब करंट के हिसाब से रेजिस्टर के प्लस माइनस बना दो भाई, plus minus plus minus, current के हिसाब से रेजिस्टर के प्लस माइनस बना दो भाई, plus minus plus minus plus minus plus minus, clear, ठीक है जी। ये चीज आपको समझ में आ जानी चाहिए।
That should be really really clear. Plus से माइनस जा रहा है, प्लस से माइनस जा रहा है। ओके, सबसे पहले करंट निकालो, ठीक है ना, current in circuit, current in circuit निकालो। अब ये बैटरी और ये बैटरी एक दूसरे को सपोर्ट नहीं कर रही, एक दूसरे को अपोज कर रही है, क्योंकि ये बैटरी चाहती है कि इधर जाए करंट, बड़ी वाली बैटरी, ये चाहती है इधर जाए, ये चाहती है इधर जाए, ठीक है ना, ये चाहती है इधर जाए। तो दोनों batteries, both batteries are opposing each other, opposing each other, दोनों बैटरीज एक दूसरे को अपोज कर रही हैं, अपोज कर रही हैं, अपोज कर रही हैं, ठीक है ना। तो करंट कितना आएगा? करंट आएगा 12 माइनस दो, 12 में से 2 घटा दो, और रेजिस्टेंसेस ऐड होने हैं, रेजिस्टेंसेस ऐड होने हैं। चाहे ये किरचॉफ लूप लॉ लगा के भी आप चेक कर सकते हो, किरचॉफ अंकल के लूप लॉ लगाओ, यहां से शुरू हो वापस उसी पे चले जाओ, आपका काम हो जाएगा। लेकिन मैं सीधा सीधा बता रहा हूं आपको, 12 माइनस 2, ये दोनों अपोज कर रहे हैं अपॉन टोटल रेजिस्टेंस, तो 10 बाय 10 कितना एम्पियर करंट आ गया? 1 एम्पियर। कितना एम्पियर करंट आ गया? 1 एम्पियर। अब बस आपको कुछ नहीं करना, ए और बी पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकाल दो, ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकाल दो, करंट सर्किट में आ गया। इस पॉइंट को ए बोल सकते हो कि नहीं बोल सकते हो, इस पॉइंट को बी बोल सकते हो कि नहीं बोल सकते हो, बोल सकते हो, कुछ भी नहीं है बीच में। देखो इसको भी ए बोल सकते हो, इसको भी बी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकाल दो, भले ही यहां से यहां निकाल दो, भले ही यहां से निकाल, निकाल दो। तो अब ए से बी जाना है, ए से बी जाना है ऐसे, तो पहले क्या लिखोगे? वी ए, वी ए प्लस की बैटरी आ रही है तो क्या लिखोगे? माइनस, प्लस की बैटरी आ रही है तो क्या लिखोगे? माइनस, फिर माइनस आ रहा है, फिर माइनस आ रहा है भाई तो क्या लिखोगे? प्लस, फिर माइनस आ रहा है तो प्लस लिखोगे एट आई, ठीक है ना, माइनस आ रहा है तो क्या लिखोगे? एट आई, प्लस की बैटरी आ रही है तो क्या लिखोगे? माइनस, फिर माइनस यहां पे आ रहा है तो क्या लिखोगे? एट, ठीक है ना, <clears throat> एट और यहां पे आई, ठीक है ना, प्लस की बैटरी तो यहां पे क्या लिखोगे? माइनस, और यहां पे माइनस है तो क्या लिखोगे? प्लस एट आई, ठीक है ना, eight I is equals to VB, is equals to VB, V A plus का क्या हो जाएगा? माइनस, यहां से चले, फिर प्लस माइनस का क्या कर देंगे? Plus, eight I is equals to VB.
तो V A minus V B बारह माइनस आठ is equals to चार वोल्ट। बारह माइनस आठ is equals to कितना आ गया? चार वोल्ट आ गया भाई, ठीक है ना। पोटेंशियल डिफरेंस ए और बी के बीच कितना आ गया? चार वोल्ट। ये और कुछ नहीं है, ये ई इक्विवेलेंट ही तो है जो इस फॉर्मूले से आया था, ये वही है। ए और बी के बीच में कितनी वोल्टेज है? चार। वही तो आई है चार, किरचॉफ अंकल के मदद से पहले करंट निकाला, फिर किरचॉफ अंकल का लॉ लगा के पोटेंशियल डिफरेंस निकाल दिया, है ना। पहले करंट निकाला, फिर किरचॉफ अंकल का लॉ लगा के क्या निकाल दिया? पोटेंशियल डिफरेंस निकाल दिया भाई, पोटेंशियल डिफरेंस निकाल दिया। I hope that is very very clear to you कि हमने यहाँ पे क्या किया है, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको एक अलग तरीका बनाया, बताया, not to be used, इसे यूज करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैंने आपको एक अलग समीकरण बताया है, अलग एक सोच बताई है कि कैसे चल रही हैं चीजें, कैसे चल रही हैं चीजें। मतलब ये चीज करना और ये चीज करना एक ही बात है, इन्हीं चीजों से ये बना है, क्योंकि मेन तो ये था ना किरचॉफ अंकल के लॉ, किरचॉफ अंकल से ही तो पैरेलल के रिजल्ट बनाए हमने, और कैसे बनाए? इसी से बनाए। तो यानी कि ये चीजें और ये चीजें क्या हैं? सेम हैं। क्या हैं? सेम है भाई, ये बात समझ में आनी चाहिए। तो TB concept, Kirchhoff uncle special, mixed grouping और कॉम्बिनेशन। अब हम सेल्स को मिक्स में लगाएँगे। अब हम सेल्स को किसमें लगाएँगे? मिक्स में, मिक्स्ड कॉम्बिनेशन में, मिक्स कॉम्बिनेशन करेंगे सेल्स का। मिक्स कैसे सर? अरे बता रहा हूँ, बता रहा हूँ। मिक्स कैसे? मिक्स कैसे? कुछ सीरीज में, कुछ पैरेलल में।
देखो E R E R N cells, N cells, सब ई आर, सब ई आर, सब ई आर, हर रो में एन सेल्स, हर रो में एन सेल्स और ऐसी रोज हैं एम, एम, एम रोज हैं भाई। क्योंकि जब मैं बोलता हूं तो एन और एम में कई बार फर्क नहीं पता चलता। मैं जब बोलूंगा तो सुनने में फर्क नहीं पता चलेगा। जो भी कभी बोलता है एन और एम में फर्क नहीं पता चलता, पता नहीं चलता एन बोला कि एम बोला। तो मैं एम को एम बोलूंगा, एम, और एन को तो एन बोलूंगा ही। एन, एन, इसको एन बोलूंगा, इसको एम, एम, एम जी, साउथ इंडियन स्टाइल, ठीक है जी, एम। चलो कोई, हाँ मैं गलत बोल रहा हूं तो मुझे करेक्ट कर देना, मुझे लगता है साउथ इंडिया में ऐसा बोला जाता होगा जी, है ना जी। चलो जी, थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूं बताना कि यार आवाज आ रही है कि नहीं आ रही वैसी, है ना। हाँ तो इसको देखेगा जी क्या बनेगा जी, सुन जी, सारे सेल जी सीरीज में होगा जी, ये सारे सेल सीरीज में होगा जी। तो ई ई ई सीरीज में कितना होगा जी, एन ई। अरे अरे जी ये सारे सेल सीरीज में हो गए जी, तो एन ई बन गया जी, इनका भी एन ई बन गया जी, इनका भी एन ई बन गया जी, सारे सेल का N E N E N E बन गया जी, बन गया जी। तो ये सारे सेल एम रोज में, एम, सुनो ध्यान से, आ N E N E N E, सारे पैरेलल में है, सारे पैरेलल में है, ये भी पैरेलल, मतलब इन सबका सीरीज हो गया एन ई बन गया, इन सबका सीरीज हो गया एन ई बन गया, इन सबका सीरीज हो गया एन ई बन गया। अब ये सारे पैरेलल में, पैरेलल में इक्विवेलेंट ईएमएफ वही रहता है, पैरेलल में इक्विवेलेंट ईएमएफ ऐड नहीं होता, चाहे जितनी मर्जी रोज हो, चाहे जितनी मर्जी रोज हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ई इक्विवेलेंट क्या बन जाएगा, एन ई, ई इक्विवेलेंट क्या बन जाएगा, एन ई, एन ई, ठीक है जी, इक्विवेलेंट एन ई बन जाएगा भैया, N E. Small R equivalent, small R equivalent, series में रेजिस्टेंसेस मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो सीरीज में जो रेजिस्टेंस यहां पे बनेंगे N R, N R, N R, और पैरेलल में आइडेंटिकल के केस में डिवाइड हो जाता है, पैरेलल में आइडेंटिकल के केस में क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है, डिवाइड। अब डिवाइड किससे करेंगे, एम से। भाई सीरीज में कितने N, N R, N R, N R, और डिवाइड किसमें करेंगे, एम से। तो आर इक्विवेलेंट बनेगा N R by M, N R by M, सही है जी, okay. E equivalent N E, N E और R equivalent N R by M, N नहीं है, N R by M, M. Sir आप एन, एन को भी एन बोल रहे हो तो यह तो गलत हो जाएगा ना जी। इसको एन बोलेगा जी, इसको एम बोलेगा जी, समझ गए। ये इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस हो गया। तो अब करंट कितना आएगा जी, इसके थ्रू करंट कितना आएगा, एक्सटर्नल रेजिस्टर यानी कि लोड रेजिस्टेंस के थ्रू करंट कितना आएगा, करंट कितना आएगा वो बनेगा N E upon N R by M plus capital R. मैं तो ऐसे याद करता हूं, मैं तो ऐसे याद करता हूं, ये बेस्ट है क्योंकि जिस हिसाब से निकाला है हमने जो सोच के उसी हिसाब से याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है जी। लेकिन कुछ लोग इसको ऐसे याद करते हैं, एलसीएम ले लेंगे, N E N R small M LCM ले लिया, स्मॉल एम एलसीएम ले लिया भाई, स्मॉल एम एलसीएम ले लिया, तो ये क्या बन गया, स्मॉल एम ऊपर, तो M N E upon N small R plus M capital R plus M capital R, M N E upon N small R plus M capital R plus M capital R, N small R plus M capital R, ठीक है ना। ये हमारे पास यहां पे आ जाएगा। ऐसे भी याद कर सकते हो, बट ये याद कर लो, ये बेस्ट है, ये बेस्ट है, ऐसे ही याद रखो, वो ज्यादा बेटर रहेगा। अब इसमें एक मेन सवाल आता है जो बोर्ड में भी पूछा जाता है और competition of point of view से भी इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और बोर्ड के लिए भी वो सवाल पूछा जाता है कि भैया अगर हम चाहते हैं कि मैं इसमें करंट मैक्सिमम चाहूं, मैं क्या चाहता हूं कि इसमें करंट मैक्सिमम हो, मैं चाहता हूं कि इसमें करंट क्या हो, मैक्सिमम हो, इसमें सबसे ज्यादा करंट मिले, तो मैं सेल्स का कॉम्बिनेशन किस तरीके से रखूं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं कि मैं क्या पूछना चाह रहा हूं आपसे। एग्जांपल लेते हैं, 100 सेल हैं हमारे पास। 100 सेल कहने का मतलब कि आपके पास एन और एम का प्रोडक्ट है, एन और एम का प्रोडक्ट है, टोटल 100 सेल हैं आपके पास, ठीक है ना। आपसे यह पूछा जाएगा कि इन 100 सेल्स को मैं किस तरीके से लगाऊं, किस तरीके से लगाऊं कि भैया ऐसा मान लो कि हर रो में 20 सेल लगा दे और उसकी 5 रोज लगा दे कि भाई एन की वैल्यू तो 20 हो जाए और एम की वैल्यू 5 हो जाए, 20 इंटू 5 क्या बनेगा, 100। 100 बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? या फिर हर रो में 10 सेल लगा दें, उसकी 10 रोज बना दें, एन की वैल्यू 10, आर की वैल्यू भी 10, ठीक है ना, ऐसा भी कर सकते हैं। कोई कहेगा नहीं, हर रो में 5 सेल लगाओ और रोज 20 बना दो, रोज जो है वो 20 बना दो भाई, ठीक है ना, ये एन ये एम। कोई कह सकता है कि हर रो में 25 सेल लगाओ और उसकी 4 रोज बना दो, 25 सेल 4 रोज, ये एन और ये एम। कुछ भी कह सकता है, इसके अलावा भी कोई हो सकता है कि वो कोई कहेगा 50 सेल लगा दो हर एक रो में और 2 रोज बना दो, ठीक है ना, 50 सबका देखो प्रोडक्ट 20 इंटू पांच, दस इंटू दस, पांच इंटू बीस, पच्चीस इंटू चार, in each and every case जो एन और एम का प्रोडक्ट है वो फिक्स्ड है, ये फिक्स्ड है। अब आपको अरेंज करना है कि मैं इनको कैसे अरेंज करूं ताकि करंट मैक्सिमम हो, मैं इनको कैसे अरेंज करूं ताकि इसमें करंट जो आए इस सर्किट में वो मैक्सिमम आए, ताकि मैं जो ये लोड रेजिस्टेंस लगा रहा हूं इसके थ्रू करंट मुझे मैक्सिमम मिल जाए, मेरा ज्यादा से ज्यादा फायदा हो। तो मैं ज्यादा से ज्यादा फायदा कैसे करवाऊं, ऐसे लगाऊं, ऐसे लगाऊं, ऐसे लगाऊं, ऐसे लगाऊं, या किसी और तरीके से लगाऊं, ये ज्यादा से ज्यादा फायदा मैं करवाऊं कैसे? तो ज्यादा फायदे के लिए आइए देखते हैं। ज्यादा current, more current through capital R, तो ज्यादा फायदा। तो वो ज्यादा फायदा के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, ज्यादा फायदा के लिए क्या करना पड़ेगा, सुनिएगा, सुनिएगा कि ज्यादा फायदे के लिए क्या करना पड़ेगा। आई क्या है, ये M N E, M N E N small R plus M capital R, N small R plus M capital R, ये N small R plus M capital R, ठीक है ना, ये है क्लियर। अब इसको मुझे मैक्सिमाइज करना है, ठीक है ना, इसको मुझे मैक्सिमम करना है। देखो अब इसको मुझे जब मैक्सिमम करना है तो ये तो फिक्स है, ये तो प्रोडक्ट है, ये तो फिक्स है भाई, एन और एम का प्रोडक्ट फिक्स है, ये तो नंबर ऑफ Cells होंगे, टोटल नंबर ऑफ Cells ये तो फिक्स होंगे, ठीक है ना, ये टोटल नंबर ऑफ Cells हैं, एम और एन का जो प्रोडक्ट होता है वो टोटल नंबर ऑफ Cells है, ये फिक्स है भाई। हमारे पास 100 सेल हैं या हमारे पास 50 सेल हैं, ये तो फिक्स है ना भाई, हमारे पास जितना पैसा होगा बाजार से हम उतना ही सेल लेके आएँगे, वो फिक्स है। अब उसी को अरेंज करना है, अब उसी को अरेंज करना है कि कैसे करें, कितनी रो में कितने लगाएँ, कितनी रोज बनाएँ, हर रो में कितने लगाएँ, वो हमें अरेंज करना है, ठीक है ना। तो ये प्रोडक्ट फिक्स है, ये ईएमएफ फिक्स है, तो अगर करंट मुझे मैक्सिमम करना है तो ये जो चीज है ये मिनिमम होनी चाहिए भाई, डिनोमिनेटर कम से कम होना चाहिए, डिनोमिनेटर कम से कम होना चाहिए, ये मेन बात है। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। तो मैं क्या चालाकी करता हूं वो सुनो, मैं इसको ऐसे लिख लेता हूं, रूट एन आर का स्क्वायर प्लस रूट कैपि-, एम कैपिटल आर का स्क्वायर। कोई फर्क पड़ा इस बात से? मेरे को एक बात बताओ, अंडर रूट लगा के स्क्वायर लगा दिया, अंडर रूट लगा के स्क्वायर लगा दिया, कोई फर्क पड़ा? नहीं सर, कोई फर्क नहीं पड़ा, ये तो एक ही बात है, ठीक है ना, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ा। अच्छा अब सुनो, इसको थोड़ा सा और अरेंज करते हैं हम, थोड़ा सा और अरेंज करते हैं। एन आर एम आर, चालाकी देखिएगा कि हम क्या चालाकी कर रहे हैं। इसको मिनिमम बनाने के लिए हम एक चालाकी करेंगे। क्या? इसमें ऐड किया जाएगा 2 under root N R M capital R minus भी किया जाएगा अगर प्लस किया है तो Two under root N small R M capital R. A square plus B square, इसको ऐसा मान के चल रहा हूं, A square plus B square plus two A B, देख लो, plus two A B minus two A B, भाई plus two A B minus two A B ये मैंने अपनी मर्जी से कर दिया, plus two A B minus two A B ये मैंने अपनी मर्जी से कर दिया है भाई, अपनी मर्जी से कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं सर, इसमें क्या दिक्कत होगी, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, A square plus B square minus two A B, इसको इकट्ठा कर लेते हैं, एन आर का स्मॉल, अ, का स्क्वायर, एम कैपिटल आर का स्क्वायर, ठीक है ना, एम कैपिटल आर का स्क्वायर माइनस टू ये, ठीक है ना, और प्लस ये, माइनस ये, प्लस ये, ठीक है जी। A square plus B square minus two A B, ठीक है ना, plus two A B, A square plus B square minus two A B plus two A B. तो ये A square plus B square minus two A B है, ये, ये A square plus B square minus two A B है ये। तो इसको मैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, बताओ भाई। इसको मैं लिख सकता हूं ए माइनस बी का होल स्क्वायर और प्लस वाली टर्म बची रह जाएगी, प्लस वाली टर्म बची रह जाएगी, N small R plus M capital R, N small R plus M capital R, N small R plus M capital R, मतलब N small R M capital R, ठीक है ना। ये टर्म बची रह जाएगी और ये टर्म यहां पे होगी प्लस टू दिस। अब मुझे करंट चाहिए मैक्सिमम, तो उसके लिए डिनोमिनेटर होना चाहिए मिनिमम। भैया ये मैक्सिमम चाहिए, उसके लिए डिनोमिनेटर मिनिमम होना चाहिए। अब डिनोमिनेटर में स्क्वायर वाली टर्म है, ये कम से कम कितनी हो सकती है, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, ये कम से कम कितनी हो सकती है, जीरो। भाई स्क्वायर कभी नेगेटिव तो नहीं हो सकता ना, ये बताओ, स्क्वायर कभी नेगेटिव तो नहीं हो सकता, नेगेटिव तो हो नहीं सकती है। तो ये टर्म ज्यादा से ज्यादा क्या होगी, कम से कम क्या होगी, सॉरी जीरो। तो इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी।
इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी? जीरो होगी भैया। इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी? जीरो होगी। तो एन स्मॉल आर जब ये जीरो होगी तो ये दोनों बराबर होंगे, is equals to M capital R, under root हटा दो, अंडर रूट हटा दो तो कैपिटल आर आ गया N small R by M. तो ये तो आर इक्विवेलेंट ही है, ये तो स्मॉल आर इक्विवेलेंट ही है भैया। ध्यान से सुनो क्या रिजल्ट बन के आया हमारे पास, ध्यान से सुनो क्या रिजल्ट बन के आया है, ध्यान से इस बात को अंडरस्टैंड करो जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं। यहां पे कुछ नहीं किया, मुझे इस करंट को मैक्सिमाइज करना था तो मैंने डिनोमिनेटर में ऐसे लिख दिया, plus two A B minus two A B कर दिया, माइनस टू ए बी को साथ लिख लिया, प्लस टू ए बी को अलग कर दिया, माइनस टू ए बी का बन गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर। करंट को मैक्सिमम करने के लिए इसको मिनिमम करना है। किसी भी स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू जीरो हो सकती है क्योंकि स्क्वायर कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। कम से कम आप इसको जीरो कर सकते हो, इससे कम कर ही नहीं सकते किसी भी हालत में। तो इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो कब होगी? जब ये दोनों बराबर होंगे। इन दोनों को बराबर कर दिया, सॉल्व कर लिया, तो कैपिटल आर की वैल्यू क्या आ गई? N small R by M. ध्यान से देखा तो ये वही था स्मॉल आर इक्विवेलेंट, ये इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस है, ये इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस है भैया, ये इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस है। इसका मतलब ये हुआ कि सर्किट में करंट लोड रेजिस्टेंस के थ्रू करंट तब मैक्सिमम होगा जब लोड रेजिस्टेंस की वैल्यू हम इसके बराबर लेंगे, कि यानी कि पहले आर इक्विवेलेंट कैलकुलेट करो, उसके हिसाब से लोड रेजिस्टेंस वहां पे लगा दो। ये यानी कि लोड रेजिस्टेंस की वैल्यू स्मॉल आर इक्विवेलेंट के अगर बराबर होगी तो उस लोड रेजिस्टेंस में जो करंट होगा वो मैक्सिमम होगा, वो करंट होगा वो क्या होगा? मैक्सिमम होगा। स्मॉल आर इक्विवेलेंट की वैल्यू जब कैपिटल आर के बराबर होगी तो उस टाइम पे कैपिटल आर में यानी कि लोड रेजिस्टेंस में जो करंट होगा वो मैक्सिमम होगा। वो क्या होगा? मैक्सिमम होगा भाई। क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए भैया बात, ये पूरे तरीके से क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसमें। Very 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 clear, ठीक है जी, that should be very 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 clear, पूरा क्लियर होना चाहिए भाई, पूरा का पूरा क्लियर होना चाहिए। ये स्मॉल आर इक्विवेलेंट की वैल्यू है कैपिटल आर के बराबर होनी चाहिए। इसी को बोलते हैं मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम, इसी थ्योरम को बोलते हैं मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम। अब बात आ गई है पावर की, आगे हम पावर पढ़ेंगे। अभी के लिए बस आप याद रखो कि पावर का फॉर्मूला आई स्क्वायर आर होता है, ठीक है ना। अगर आई मैक्सिमम है, अब याद रखो अगर आई मैक्सिमम है तो पावर भी मैक्सिमम होगी। अभी के लिए आपने टेंथ क्लास में भी वैसे ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, ठीक है ना, तो पावर भी मैक्सिमम होगी।
तो देन पावर भी मैक्सिमम होगी। तो आपको यह याद रखना है, क्या है पावर ट्रांसफर थ्योरम, मैं पूरा लिख के बताता हूं आपको। बोर्ड में इसकी डेफिनेशन भी आ सकती है, ये पूरी डेरिवेशन भी आ सकती है, ये बोर्ड के लिए करनी है, करनी है भाई ये, ठीक है ना। हाँ, और ये भी आ सकती है। मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम है क्या, सुनो, ठीक है ना, क्या है। If equivalent internal resistance, equivalent internal resistance of the circuit, of the circuit is equal to, is equal to external resistance, is equal to external resistance और load resistance, load resistance, then current, then current और पावर, करंट और हम कह सकते हैं power through the load resistance, किसके थ्रू, जो चलाना है, चलाना है, थ्रू द लोड या external resistance would be maximum, would be maximum. समझ पा रहे हो, समझ पा रहे हो? अगर इक्विवेलेंट इंटरनल रेजिस्टेंस सर्किट के एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के बराबर हो गया, या जिसको हम लोड रेजिस्टेंस भी कहते हैं, तो उस केस में करंट मैक्सिमम होगा। देन जो करंट आएगा वो क्या होगा, मैक्सिमम होगा, या पावर जो आएगी वो मैक्सिमम होगी, क्योंकि अगली बात इसके बाद पावर की ही होगी। और पावर का फॉर्मूला आई स्क्वायर आर होता है कि अगर आई मैक्सिमम है तो पावर भी मैक्सिमम ही होती है, ठीक है ना। ये रिजल्ट है जो आपको ध्यान में रखना है, ध्यान में रखना है कि भैया पावर भी उस केस में क्या होती है, मैक्सिमम ही होती है। और अगला टॉपिक पावर पे ही आने वाला है। सर एक एग्जांपल करवा दीजिए, करवा रहा हूं। जैसे मान लो टोटल आपके पास 100 सेल्स हैं, ईच हर सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस 1 ओम है, ठीक है ना। एक्सटर्नल रेजिस्टेंस 25 ओम है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस 25 ओम है। हर सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस 1 ओम है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस 25 ओम है, ठीक है जी। और टोटल कितने सेल्स हैं? 100। टोटल कितने सेल्स हैं? 100। तो find value of N and M so that current in external resistance is maximum. N और M की वैल्यू बताओ, यानी कि कितनी रोज और हर रो में कितने सेल, ये बताना है। कितनी रोज और हर रो में कितने सेल, ये बताना है आपको। बहुत ध्यान से देखो कि कितनी रोज और हर रो में कितने सेल। लेसेस खुल गए यार मेरे शूज के, कोई बात नहीं, चलता है यार, इतना चलता है। यहां कौन सा कोई देख रहा है, दिख रहे हैं क्या? नहीं दिख रहे, ये तो मैंने आपको बता दिया, वरना तो दिखते ही नहीं। टोटल 100 सेल्स हैं, ठीक है ना, टोटल 100 सेल्स हैं, तो एन और एम का प्रोडक्ट फिक्स है, एन और एम का प्रोडक्ट फिक्स है 100, ठीक है ना, एन और एम का प्रोडक्ट फिक्स है 100। और कैपिटल आर की वैल्यू, कैपिटल आर की value N small R by M के बराबर होती है। कैपिटल आर कितना है? 25, और आर की वैल्यू क्या है? 1। आर की वैल्यू क्या है? 1, ठीक है ना। कैपिटल आर कितना है? 25, और आर की वैल्यू क्या है? 1। तो 25 is equals to N by M, 25 is equals to N by M, ठीक है ना। ये एन बाई एम होगा, कितना होगा? 25 होगा। क्लियर है? बस इसमें से वैल्यू निकाल लो कि एन इज इक्वल्स टू 25 एम, इसको इधर रख दो, सॉल्व करो। एन की वैल्यू 25 एम और इंटू एम, एन एम का जो प्रोडक्ट है वो 100 है, ठीक है ना। तो एन की वैल्यू 25 एम है और इंटू एम है तो प्रोडक्ट है 100। तो ये एम स्क्वायर 100 बाय 25 कितना आ गया? 4। तो एम की वैल्यू कितनी आ गई? 2। एन की वैल्यू कितनी आ गई? 2। और एन कितना आ गया? 25 एम, यानी कि 25 इंटू 2 यानी कि 50। इसका मतलब हर रो में 50 सेल होंगे, 50 सेल्स इन 2 रोज, तब जाके करंट आपको मैक्सिमम मिलेगा। ये इसका रिजल्ट है। हर रो में 50 सेल लगाए जाएंगे और कितनी रोज होंगी? 2।
हर रो में 50 सेल लगाए जाएंगे और कितनी रोज होंगी? दो रोज होंगी। ये कैसे पता चला? जब आपको इंटरनल रेजिस्टेंस और एक्सटर्नल की वैल्यू गिवन है, इंटरनल और एक्सटर्नल की वैल्यू गिवन है, इसकी मदद से आपको यह रिजल्ट मिल गया, ठीक है ना। इसकी मदद से आपको यह रिजल्ट मिल गया कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। क्लियर, क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए बात। इसी को कहते हैं मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम। तो सेल्स की पूरी बात खत्म हो चुकी है। इसके बाद आता है Joule's law of heating effect. Joule's law of heating effect, Joule uncle का लॉ क्या कहता है? जूल अंकल, जूल अंकल थे जिन्होंने हीटिंग इफेक्ट के बारे में बात की थी। क्या बात की थी सुनो। उन्होंने कहा था कि अगर एक रेजिस्टर है हमारे पास, उसमें करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है ना, करंट फ्लो कर रहा है टी टाइम के लिए, ये टी है time, time for which current flows in a circuit, current flows in a circuit, कितने टाइम के लिए सर्किट में करंट फ्लो करता है। तो उन्होंने कहा था कि इससे कि ये तार गर्म हो जाएगी। भाई एक तार है जिसका रेजिस्टेंस आर है, या कोई भी चीज है, गीजर लगा हुआ है, हीटर लगा हुआ है, उसका रेजिस्टेंस आर है, तो उसमें से करंट फ्लो होगा तो गर्म तो होंगी ना कॉइल्स, उसकी कॉइल्स तो गर्म तो होंगी ना, तो कितनी गर्म होंगी जो heat produced होगी, एच क्या होगा, heat produced, heat produced, जो heat produced होगी वो क्या होगी? उन्होंने जूल ने कहा था जो heat produced होगी वो आई स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगी। Heat जो प्रोड्यूस्ड होगी वो आई स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगी, रेजिस्टेंस के भी प्रोपोर्शनल होगी। ज्यादा रेजिस्टेंस ज्यादा heat प्रोड्यूस होगी, क्योंकि रेजिस्टेंस का मतलब होता है कि इलेक्ट्रॉन्स का कोलिजन हो रहा है, तो ज्यादा कोलिजन्स होंगे ज्यादा heat प्रोड्यूस होगी। ज्यादा रेजिस्टेंस मतलब ज्यादा कोलिजन्स, ज्यादा कोलिजन्स मतलब ज्यादा heat, ठीक है ना। करंट जितना ज्यादा होगा तार उतनी गर्म होगी, तो आई स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, याद रखना है। रेजिस्टेंस जितना ज्यादा होगा heat उतनी ज्यादा प्रोड्यूस होगी, और जितने टाइम के लिए चलेगा उतनी ज्यादा heat प्रोड्यूस होगी, जितने टाइम के लिए करंट चलेगा उतनी ज्यादा heat प्रोड्यूस होगी। तो heat is proportional to I square R and T. तीनों को कंबाइन कर दो, तीनों को कंबाइन कर दो, प्रोपोर्शनलिटी हटा दो, प्रोपोर्शनलिटी हटा दो तो क्या आएगा, कांस्टेंट। प्रोपोर्शनलिटी हटा दो तो कांस्टेंट आएगा, और यहां पे ये कांस्टेंट वन होता है, बस याद ही रखना, यहां पे कांस्टेंट क्या होता है, वन। तो heat आ गया I square R T, heat आ गई आई स्क्वायर आर टी। ये फॉर्मूला याद रखना कि heat produced in a resistor is I square R T, current का स्क्वायर, रेजिस्टेंस और टाइम, ये heat का फॉर्मूला है कि कितनी heat प्रोड्यूस हो रही है। यूनिट क्या होंगे, जूल। यूनिट तो सिंपल सी बात है, जूल होंगे।
जूल। यूनिट क्या होंगे? जूल होंगे भैया, ठीक है ना। आई स्क्वायर आर टी और यूनिट क्या है इसके? जूल, सिंपल एंड स्ट्रेट, खत्म। अच्छा, electrical power, electrical power sir power क्या होती है फिर? Heat produced per unit time, heat produced per unit time, या फिर हम कहें और rate of production of heat, rate of production of heat with respect to time, with respect to time. Simple और आसान भाषा में समझो, पावर का मतलब होता है कि कितने रेट से heat produced हो रही है। Heat कितनी प्रोड्यूस हो रही है वो तो ये लिखा, किस रेट से प्रोड्यूस हो रही है, कितनी जल्दी हो रही है। मान लो 100 जूल heat produced हुई 10 सेकंड में, और दूसरे केस में 100 जूल heat produced हुई 5 सेकंड में, किसकी पावर ज्यादा है? पहले केस में 100 जूल heat produced हुई 10 सेकंड में, दूसरे केस में 100 जूल heat produced हुई 5 सेकंड में, किसकी पावर ज्यादा है? दूसरे वाले की। जल्दी heat produced हो गई तो rate of heat production, rate कितनी जल्दी प्रोड्यूस हो रही है वो पावर होती है। समझ गए? वही लिखा हुआ, heat produced per unit time या rate of heat, uh, production of heat with respect to time. तो पावर होती है heat बाय टाइम, ठीक है ना, heat बाय टाइम, ठीक है ना, या फिर डिफरेंशिएशन की फॉर्म में लिखते हैं तो D H by D T भी लिख देते हैं, D H by D T भी लिख देते हैं। रेट ऑफ heat produced या heat प्रोडक्शन का rate with respect to time, ठीक है ना, heat प्रोडक्शन का रेट विद रिस्पेक्ट टू किसके? टाइम के, उसको बोला जाता है क्या? Power. I square R T, power होगी एच बाई टी, एच को टी से डिवाइड कर दो, क्या बचेगा? आई स्क्वायर आर। तो पावर का फॉर्मूला क्या आ गया? आई स्क्वायर आर भैया, पावर का फॉर्मूला क्या आ गया? आई स्क्वायर आर, ठीक है ना, ये मेन फॉर्मूला है पावर का, आई स्क्वायर आर। यानी कि किसी भी रेजिस्टर में अगर I current flow हो रहा है तो उस रेजिस्टर में जो पावर होगी वो आई स्क्वायर आर होगी। इसे बोला जाता है ऑल्सो कॉल्ड, कुछ जगह पे आपको पावर कंज्यूम्ड लिखा आएगा, पावर कंज्यूम्ड, और कुछ जगह पे पावर डिसिपेटेड, डिसिपेटेड का मतलब भी यही होता है कि खर्च हो गई, heat बन गई उसकी, खर्च हो गई मतलब heat बन गई, कि रेजिस्टर में से करंट गया जिसकी वजह से रेजिस्टर गर्म हो गया, तो उसके लिए वर्ड डिसिपेट यूज किया जाता है। मतलब जब भी heat produced होती है तो उसके लिए डिसिपेट वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है ना। Dissipate word, dissipate, power consumed भी बोल सकते हैं और इसको पावर डिसिपेटेड भी बोल सकते हैं, पावर कंज्यूम्ड भी बोल सकते हैं और इसको पावर डिसिपेटेड भी, पावर डिसिपेटेड भी या पावर कंज्यूम्ड भी। बात समझ में आई? दोनों ही इसको बोला जा सकता है, दोनों ही बोल सकते हैं इसको, कोई परेशानी नहीं है। I hope that is crystal clear to you, ठीक है ना। पूरे तरीके से क्लियर होगा आपको, कोई परेशानी वाली बात है ही नहीं यहां पे। अच्छा, इसी पावर को हम अलग तरीके से भी लिख सकते हैं भैया। जैसे मान लो कि ये हमारे पास सर्किट है, ये वोल्टेज है, ये रेजिस्टर है, ठीक है ना। इसमें करंट I flow कर रहा है, पावर का फॉर्मूला है आई स्क्वायर आर। अब इसमें आई क्या आएगा? V by R. आई क्या आएगा? V by are आएगा, ठीक है ना। तो पावर होगी क्या? V by are का स्क्वायर इंटू आर। तो ये क्या बन जाएगी? V square by R square into R. तो पावर बन गई V square by R, power बन गई V square by are. तो power is equals to I square R, power is equals to V square by R, ठीक है ना। आई स्क्वायर आर या वी स्क्वायर बाय आर ऐसे भी लिखा जा सकता है। इसी फॉर्मूले को वी स्क्वायर बाय आर को आप ऐसे लिख लो, V by R into R, ठीक है ना, या V by R into V, sorry V square by R को V by R into V लिख सकते हो। We by are क्या है? आई। We by are क्या है? आई। तो आई इंटू we या वी आई। तो पावर का फॉर्मूला we आई भी लिख सकते हो, पावर का फॉर्मूला we आई भी लिख सकते हो। यानी कि पावर के हमारे पास सारे ही फॉर्मूले हैं। आप इसको आई स्क्वायर आर भी लिख सकते हो, वी स्क्वायर बाय are भी लिख सकते हो, जो गिवन है उसके हिसाब से लगा लो, जो गिवन है बस उसके हिसाब से लगा लो सर्किट में, ठीक है ना। जो गिवन है बस उसके हिसाब से आप सर्किट में अलग-अलग फॉर्मूला लगा लो, आपको अलग-अलग आंसर मिल जाएंगे, ठीक है ना। जो गिवन है उसके हिसाब से सर्किट में आप इसको लगा सकते हो। क्लियर? बहुत बढ़िया। I hope that would be very very clear to you. Units, भाई यूनिट्स क्या होंगे? पावर heat बाय टाइम है तो जूल पर सेकंड, ठीक है ना, that is joule per second, joule per second, और इसको बोलते हैं वॉट, ठीक है ना। जूल पर सेकंड को हम वॉट बोलते हैं, जूल पर सेकंड को वॉट बोलते हैं।
जूल पर सेकंड को वॉट बोलते हैं, ठीक है ना, जूल पर सेकंड और that is what, ठीक है ना, जूल पर सेकंड और that is what, ठीक है ना। क्लियर होनी चाहिए बात, तो पूरे तरीके से क्लियर होनी चाहिए, ठीक है ना। जूल पर सेकंड और ये क्या बनेगा, वॉट बनेगा। तो वॉट को डब्ल्यू से लिख सकते हैं, जूल पर सेकंड को वॉट बोलते हैं, याद होना चाहिए बस ये। तो भैया पावर के बारे में आगे के न्यूमेरिकल्स और पावर के बारे में आगे की बातें करेंगे हम अगले लेक्चर में। तो आज के लेक्चर में हमने सेल्स के कॉम्बिनेशन को सीखा और पावर का इंट्रोडक्शन लिया है बस। बाकी पावर पे जितने भी सवाल होंगे, जितनी भी चीजें होंगे, हम अगले लेक्चर में इसको कवर करेंगे। काफी सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि current electricity के कितने Lectures हैं। बेटा 11 या 12 होंगे, ठीक है ना। 11 में कवर हो पाया तो 11 में, नहीं तो 12 में हो जाएगा, ठीक है ना। 11 या 12, तो 8 लेक्चर आज हो चुके हैं, तो 4 Lectures हैं। पावर उसमें कवर करेंगे, फिर अपने इंस्ट्रूमेंट्स हमें कवर करने हैं, metre bridge, galvanometer, ammeter, potentiometer. Potentiometer में खास करके बच्चों को दिक्कत आती है, तो वो चीजें हम यहां पे कवर करेंगे, ठीक है जी। तब तक के लिए शुक्रिया, शुभ रात्रि, शबा खैर, टेक केयर, गुड नाइट, अपना ख्याल रखिएगा और हम मिलेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए okay bye, bye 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 bye. जा रहा हूं भाई, जा रहा हूं, जा रहा हूं, जा रहा हूं, अरे जा रहा हूं ना।